So hello friends, welcome back to literature with Neha. I hope you all are doing well. तो आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है Alfred Lord Tennyson की एक short lyric poem The Splendour Falls on Castle Walls. ये एक थ्री स्टैंजा शॉर्ट पोएम है जिसे टेनिसन ने 1848 में लिखा। इस वीडियो में हम पोएम से रिलेटेड सारे इंपोर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करने वाले हैं, लाइक पोएम का text, title, theme, central idea and background. तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। Let's begin.
तो Alfred Lord Tennyson ने ये पोएम 1848 में लिखी। आयरलैंड में एक लेक है किलार्नी लेक। उस लेक के किनारे पर बैठकर नेचुरल सीन को ऑब्जर्व करते हुए पोएट ने ये पोएम लिखी और ये पोएम पब्लिश हुई 1850 में। टेनिसन की द प्रिंसेस नाम से एक काफ़ी लॉन्ग पोएम है, उसका ये पोएम एक पार्ट है। इस पोएम को ब्यूगल सॉन्ग भी कहते हैं। ब्यूगल एक तरह का म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी इमेज आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही होगी। पोएम में बार-बार हर स्टेंजा में ब्यूगल साउंड को कंसिडर किया गया है, इसलिए इसे ब्यूगल सॉन्ग भी कहा जाता है। बाकी जब आप पूरी पोएम पढ़ लोगे तो आपको अपने आप क्लियर हो जाएगा। पोएम में टोटल तीन स्टेंजा हैं और तीनों स्टेंजा की राइम स्कीम सेम है, A B C B D D. Next point है टाइटल। टाइटल है The Splendour Falls on Castle Walls. यहाँ स्प्लेंडर का मतलब है डूबते हुए सूरज की गहरी लाल और चमकीली रेज जो कैसल की दीवारों पर, किले की दीवारों पर गिर रही है। मेनली यहाँ पर सनसेट के खूबसूरत सीन की बात की जा रही है। बाकी पोएम पढ़ने के बाद आपको और अच्छे से टाइटल क्लियर हो जाएगा। प्रोमिनेंटली पोएम में तीन लिटरेरी डिवाइसेस का यूज हुआ है, एलिट्रेशन, रिपीटेशन एंड पर्सोनिफिकेशन। और कब कब इनका यूज हुआ है वो मैं आपको पोएम के दौरान बताऊंगी। बात करें पोएम के सेंट्रल आइडिया एंड बैकग्राउंड की, तो पोएम में सीन है शाम का। एक पुराना किला है, किले के पास में एक झील है, चारों तरफ पहाड़ हैं जिनकी चोटी बर्फ से ढकी हुई है। सनसेट हो रहा है और सन की जो आखिरी रेज है वो किले पर और झील पर गिर रही है। चारों तरफ एक बहुत ही खूबसूरत सा लाल रंग फैला हुआ है, मतलब एक बहुत ही खूबसूरत नेचुरल सीन है। ठीक ऐसा ही सीन आपको स्क्रीन पर जो इमेज है उसमें दिखाई दे रहा होगा। इसे अपने दिमाग में बैठा लो क्योंकि आगे पूरी पोएम में हम इसी सीन से रिलेटेड बात करने वाले हैं। आई होप यहाँ तक के सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हैं। अब आते हैं पोएम के टेक्स्ट पर। स्टार्टिंग लाइंस हैं, The splendour falls on castle walls and snowy summits old in story. यहाँ स्प्लेंडर का मतलब है डूबते हुए सूरज की गहरी लाल और चमकीली किरणें। पोइट कहते हैं कि सनसेट का टाइम है और डूबते हुए सन की लाल लाल चमकीली रेज किले की दीवारों पर गिर रही हैं। पहाड़ की चोटियां बर्फ से ढकी हुई हैं और ऐसा सीन अक्सर हमें ओल्ड स्टोरीज में ही देखने को मिलता है। समिट्स का मतलब है पहाड़ की चोटी।
The long light shakes across the lakes and the wild cataract leaps in glory. कि सनलाइट जब लेक के ऊपर गिरती है तो ऐसा लगता है जैसे सनलाइट शेक कर रही है, हिल रही है। बेसिकली जब लेक का पानी हिलता है तो देखकर ऐसा लगता है जैसे सनलाइट हिल रही है। And the wild cataract leaps in glory. Wild का मतलब है जंगल और कैटरेक्ट का मतलब है वाटरफॉल। कि इस जंगल में जब सन की रेज वाटरफॉल पर गिरती हैं तो वो भी चमक में डूब जाता है। मतलब वाटरफॉल भी सनरेज की वजह से चमकने लगता है, ग्लोरियस लगता है। Blow bugle blow set the wild echoes flying, blow bugle answer echoes dying dying dying. यहाँ कैटरेक्ट लीप्स में पर्सोनिफिकेशन है एंड डाइंग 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 में रिपीटेशन लिटरेरी डिवाइस का यूज हुआ है। पोइट कहते हैं कि ब्यूगल को बजने दो और इस जंगल में इसकी गूंज जितनी दूर तक जा सकती है उतनी दूर तक जाने दो। और जब ब्यूगल के जवाब में उसकी गूंज सुनाई देगी, वो जैसे जैसे आगे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे लो होती जाएगी और धीरे धीरे इवेंचुअली गायब हो जाएगी। बेसिकली जब किसी पहाड़ से हम चिल्लाते हैं तो हमारी आवाज़ बहुत बार गूंजती है, पहले ज़ोर ज़ोर से, फिर धीरे होते होते गायब हो जाती है। तो यहाँ पर पोइट ब्यूगल को लेकर भी वही चीज़ बताना चाह रहे हैं। O hark O hear how thin and clear and thinner clearer farther going. Hark old English का वर्ड है जिसका मतलब होता है लिसन। पोइट कहते हैं कि सुनो, ये जो ब्यूगल की आवाज़ है ये कितनी पतली और क्लियर है और ये जैसे जैसे आगे ट्रांसफ़र होती जाती है, जैसे जैसे आगे जाती जाती है, वैसे वैसे ये और भी थिन और क्लियर होती जाती है। O sweet and far from cliff and scar the horns of Elfland faintly blowing. Cliff and scar दोनों का मतलब ही चट्टान है और यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है एल्फलैंड। एल्फ का मतलब होता है फेयरी और एल्फलैंड का मतलब है फेयरी लैंड, यानी परियों और फरिश्तों की दुनिया। मेनली यहाँ पर एक इमेजिनरी वर्ल्ड की बात की जा रही है। रियलिटी में परियां किसी ने देखी तो है नहीं। पोइट कहते हैं कि जब ब्यूगल की आवाज़ दूर चट्टानों से जाकर टकराती है तो इतनी स्वीट लगती है जैसे परियों की दुनिया में धीमी धीमी आवाज़ में हॉर्न बज रहा हो, इतनी स्वीट आवाज़ लगती है। Blow let us hear the purple glens replying. यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है पर्पल ग्लैंस। ग्लैंस का मतलब है वैली, मतलब घाटी। और यहाँ पर पोइट ने वैली को पर्पल इसलिए बोला है क्योंकि सनसेट का टाइम है और पोइट को हर चीज़ बहुत खूबसूरत और गहरे रंग की दिखाई दे रही है, तो पोइट ने उस वे में वैली को भी पर्पल बोल दिया। पोइट कहते हैं कि ब्यूगल को बजने दो और फिर हम भी देखते हैं कि इस पर्पल वैली में से गूंज कर जब आवाज़ रिप्लाई के रूप में वापस हमारे पास आएगी तो कैसी सुनाई देगी। आए समझ?
आगे है blow bugles answer echoes dying dying dying. ये सेम लाइन रिपीट हुई है, इसका मतलब आपको पता है। तो आते हैं अगले स्टेंजा पर। O love they die in yon rich sky, they faint on hill or field or river, our echoes roll from soul to soul and grow forever and forever. सबसे पहले यहाँ पर पोइट ने ओ लव कहकर एड्रेस किया है। तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि जिस झील के किनारे बैठकर पोइट ये सारा सीन देख रहे हैं, वहाँ पोइट के साथ पोइट की बिलवेड भी है, जो पोइट के साथ ये सारा सीन देख रही है। दे डाई पोइट ने ब्यूगल की आवाज़ के लिए यूज़ किया है एंड यॉन यॉन्डर की शॉर्ट फॉर्म है, जिसका मतलब होता है डिस्टेंट या दूर। तो पोइट अपने बिलवेड से कहते हैं कि ये जो ब्यूगल की आवाज़ है, जो इको है, ये या तो दूर स्काई में जाकर गायब हो जाती है या फिर पहाड़ों, खेतों और नदियों से होकर जब गुजरती है तो हल्की होती होती गायब हो जाती है। लेकिन हमारा ये जो लव है ये हमारी सोल्स में है और सोल टू सोल हमेशा ट्रांसफ़र होता रहेगा, कभी भी इस ब्यूगल की आवाज़ की तरह कम होता होता गायब नहीं होगा और हमेशा बढ़ता ही रहेगा। यहाँ आर इको से पोइट का मतलब है हमारा love. Blow bugle blow set the wild echoes flying and answer echoes answer dying dying dying. बाकी स्टेंजा की तरह इस स्टेंजा में भी लास्ट लाइन एग्जैक्टली रिपीट हुई है, जिसका मतलब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, आपको पता भी है, बट मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ। पोइट कहते हैं कि ब्यूगल को बजने दो और इस जंगल में इसकी गूंज जितनी दूर तक जा सकती है उतनी दूर तक जाने दो, और इसकी आवाज़ के जवाब में जो गूंज सुनाई देगी वो जैसे जैसे दूर जाएगी वैसे वैसे हल्की होती होती गायब हो जाएगी। तो इसी के साथ ये पोएम कंप्लीट होती है। आई होप पोएम आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। Meet you soon with new video. Till then keep watching, keep learning. Thank you so much.